नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूँ प्रीति। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज Tejaswi Yadav की तरफ से आयोजित हो रही इफ्तार पार्टी में शामिल होने वाले हैं और इस खबर पर अब मुहर लग चुकी है कि CM Nitish Kumar आज राजद की तरफ से जो Rabri आवास पर दावत इफ्तार हो रही है उसमें शामिल होने वाले हैं। बता दें कि तस्वीरें निकल करके सामने आई है जहां पर सीएम की सुरक्षा में जो एडवांस सिक्योरिटी की टीम होती है वो Rabri आवास पहुंच चुकी है और वहां सुरक्षा व्यवस्थाओं का इंतजाम कर रही है। सिक्योरिटी जो है वहां पर जाकर चेक कर रही है कि कहीं भी कोई भूल चूक ना हो जाए। कड़ी सुरक्षा का इंतजाम किया जा रहा है ताकि मुख्यमंत्री यहां आए तो कोई ऐसी घटना ना घट जाए, इसीलिए एडवांस सिक्योरिटी टीम एक एक चीजों पर कड़ी नजर रखे हुए है। और अब इस खबर पर पुष्टि भी हो चुकी है कि CM Nitish Kumar आज इस राजद की तरफ से आयोजित हो रहे दावते इफ्तार में शामिल होने वाले हैं, जिसके लिए उनकी एडवांस सिक्योरिटी की टीम वहां पहुंच चुकी है और एक-एक चीजों को अच्छे से चेक कर रही है और सीएम के आने से पहले सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा ले रही है। आपको बता दें कि इससे पहले नीतीश कुमार लालू यादव की तरफ से जो इफ्तार पार्टी होती है उसमें शामिल हुआ करते थे। लास्ट आखिरी बार वो 2017 में शामिल हुए थे, लेकिन कुछ ही दिनों बाद महागठबंधन में दरार आई थी और नीतीश कुमार ने गठबंधन को छोड़ दिया था। आखिरी बार वो 2017 में लालू यादव की तरफ से आयोजित इस इफ्तार पार्टी में शामिल हुए थे। आज का दिन राजद के लिए बेहद खास माना जा रहा है, जहां आज राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को झारखंड हाईकोर्ट ने चारा घोटाला मामले में जमानत दे दी है। वहीं दूसरी तरफ बिहार के मुखिया नीतीश कुमार आज इस दावत इफ्तार में शामिल होने वाले हैं। तो आज राजद की आज दोहरी खुशी होने वाली है। आज ये खास दिन होने वाला है राजद पार्टी के लिए। राजद की तरफ से कई इंतजाम किए गए हैं और इस दावत इफ्तार में कई बड़े-बड़े नेता, कई पार्टी के प्रमुख शामिल हो रहे हैं, जिसमें वीआईपी के मुकेश सहनी, चिराग पासवान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तक शामिल होने वाले हैं। यानी कि जितने भी बिहार के तमाम राजनीतिक दलों के मुख्य नेता हैं वो सभी इस पार्टी में शामिल होने वाले हैं, जिसको लेकर के पूरी तैयारियां की जा रही है और खासकर CM Nitish Kumar इस पार्टी में जाने वाले हैं, इसलिए सुरक्षा के तमाम इंतजाम किए जा रहे हैं ताकि सीएम की सुरक्षा में कोई भी चूक ना हो जाए। आपको जानकारी के लिए बता दें कि आज राजद सुप्रीमो को झारखंड हाईकोर्ट ने जमानत दे दी है। बोचहां उपचुनाव में राजद की जीत हुई है।
इस दोनों खुशी को मनाने के लिए आज राजद की तरफ से इफ्तार पार्टी की जा रही है। शाम के ठीक छह बजकर सत्रह मिनट से ये इफ्तार पार्टी अजान के बाद शुरू हो जाएगी, जो कि Rabri आवास जो कि 10 सर्कुलर रोड पर है वहां पर आयोजित हो रही है। कई बड़े-बड़े दिग्गज नेता, मंत्री, प्रमुख इसमें शामिल होने वाले हैं और आज खुद मुख्यमंत्री इस दावत इफ्तार में शिरकत करने वाले हैं। इसलिए तमाम सुरक्षा के इंतजाम किए जा रहे हैं क्योंकि कहीं भी मुख्यमंत्री की सुरक्षा में चूक ना हो जाए। अब नीतीश कुमार इस दावत इफ्तार में जा रहे हैं तो इसका राजनीतिक मायने भी काफी अलग-अलग तौर पर निकाले जा रहे हैं कि आखिर नीतीश कुमार अपने विपक्ष की पार्टी के दावत इफ्तार में क्यों जा रहे हैं। हालांकि कुछ दिन पहले ही नीतीश कुमार ने भी इफ्तार पार्टी की थी, जिसमें कांग्रेस के, राजद के, राजद के नेता रामचंद्र पूर्वे भी शामिल हुए थे। कांग्रेस से शकील अहमद खान जो कि विधायक है वो भी शामिल हुए थे। ऐसे में जब भी राजनीतिक पार्टी कोई दावत करती है तो तमाम पार्टियों के नेता आते हैं और आज राजद की तरफ से ये दावत हो रही है तो इसमें भी मुख्यमंत्री शरीक होने वाले हैं, जो कि शाम के छह बजकर सत्रह मिनट पर आयोजित होगी। इसीलिए सुरक्षा के तमाम इंतजाम किए जा रहे हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज इस दावत इफ्तार में शिरकत करने वाले हैं। आज सभी की निगाहें राजद पर टिकने वाली है क्योंकि आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस दावत इफ्तार में शिरकत करने वाले हैं। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।